All right ladies and gentleman, तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे law krne k fayde पार्ट टू। एक वीडियो हम पहले ही बना चुके हैं, अगर आपने नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हो। वीडियो को, वीडियो के टॉपिक का नाम है law krne k fayde, ठीक है। अब ये वीडियो वो पार्ट टू है इसका, तो आज हम बात करेंगे फर्दर। उस वीडियो में एक्चुअली हम आपको कुछ बताना भी चाहते थे पहले, तो आज वो मुझे दिन याद है, वो वीडियो मतलब बीच में ही वो हो गई थी ना, मैं उसमें बाय बोल पाया ना कुछ बोल पाया, तो वो बीच में ही, क्योंकि स्टूडियो की लाइट ऑफ हो गई थी, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी, तो उसके चक्कर में। तो वो फर्दर बात आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो देखो लॉ पढ़ने के फ़ायदे, पहले तो यार ये मिथ निकाल दो अपने मन से। होता है ना कुछ लोग ये मिथ बनाते हैं कि मतलब जो बैठे रहते हैं तहसील में, ठीक है, लॉ करके क्या फ़ायदा है, ऐसे ही बैठे रहते हैं धूप में गर्मी में। तो यार देखो एक बात बता दो, वो ना लॉयर नहीं होते, हम्म, वो advocate नहीं होते, वो किसी के अंडर काम करते हैं और वो बस प्रोसीजर सीख लेते हैं कि हाँ भाई ऐसे ऐसे ये सब कुछ ऐसे बनता है ऐसे बनता है, तो वो अपना धंधा चलाते हैं, ठीक है, वो अपनी कमाई करते हैं। उसको लॉ नहीं कहते, उसको एडवोकेसी नहीं कहते। एडवोकेसी होती है जो कोर्ट में केस लड़े, बहस करे, किसी के किसी के लिए जस्टिस दिलाए, उसको बोलते हैं advocate, ठीक है। प्लीडर यानी कि प्लीड करना, अपनी बहस करना, अपने मतलब हक के लिए लड़ना, उसको बोलते हैं, ओके। तो अब हम कंपैरिजन करेंगे, हम्म, पहले हम कंपैरिजन करेंगे और फिर मैं आपको कुछ उसके वो बताऊंगा कि कितना स्कोप है लॉ में। तो देखो यार क्या होता है, सपोज किसी ने बीए की है, हम्म, और किसी ने बीए llb की है, यानी कि लॉ की है, सरल शब्दों में कहें तो। तो लॉ वाले बंदे को ज़्यादा awareness होती है सोसाइटी के बारे में और वो ज़्यादा कोऑपरेट करता है सोसाइटी को अपने अपने नॉलेज से। जैसे कि सपोज बीए की है किसी ने, तो उसने क्या सब्जेक्ट पढ़े होंगे, ह्यूमैनिटी, पॉलिटिकल साइंस, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमिक्स पढ़ ली होगी, हिस्ट्री पढ़ ली होगी, इसी के बारे में वो बता सकता है। लेकिन जिसने लॉ की हुई है ना, वो सारा चीज़ कवर कर सकता है, यानी कि सोसाइटी में वो अपनी अच्छी इमेज बना सकता है और अपने मतलब जो व्यूज़ होते हैं कि हाँ भाई यार ये लॉ है ऐसे करो, यानी किसी को हरासमेंट होने से बचा सकता है वो, क्यों, उसने लॉ पढ़ा है। अब सपोज किसी ने इंजीनियरिंग की है तो वो बस मशीन के बारे में जानता है बस। अब जो जिसने लॉ किया ना वो 360 डिग्री कवर हो जाता है, यानी कि ना उसको हर चीज़ पढ़ाई जाती है 360 डिग्री। अभी मैं आपको एग्जांपल दूंगा कैसे 360 डिग्री कवर हो जाता है। तो 360 डिग्री कवर हो जाता है, हाँ। तो इसका क्या है, देखो जैसे इंजीनियरिंग में क्या है, मशीनें होती हैं, अब लॉ में क्या है, आपको हर चीज़ पढ़ाई जाती है। सपोज कंज्यूमर, जैसे कि मान लो मैं कंज्यूमर हूँ, ठीक है, मैं किसी शॉप पे जाता हूँ कुछ सामान लेने, तो उसके लिए भी हमारे पास लॉ है, ठीक है। अब किसी की फ़ोटो अपलोड करना, गलत फ़ोटो अपलोड करना, तो उसके लिए भी हमारे पास लॉ है, साइबर क्राइम, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट और आईपीसी, इंडियन पैनल कोड। जो लोग कहते हैं ना कि यार हमें धारा नहीं पता ये, तो ये सब उसी में आती हैं धारा। और 511 धारा होती हैं, आपको पहले मैं बता दूँ, 511 धारा जो होती है ना, मर्डर, रेप, 302 वगैरह वगैरह, ये सब उसी में ही आती है। किसमें, आईपीसी, इंडियन पैनल कोड 1860 अंग्रेज़ों के टाइम पे बना था। फिर आता है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, कि बना तो दिया लेकिन इसको प्रोसीजर कैसे करेंगे, तो आपने पढ़ सुना होगा धारा 144 लगी है, तो वो धारा 144 इसी की होती है सेक्शन, इसकी सीआरपीसी की, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। फिर आता है सिविल, ठीक है। और इतने प्यारे प्यारे लॉ है, फैमिली हर चीज़ कवर करता है, मतलब हर चीज़। फैमिली लॉ, अगर फैमिली में कोई डिस्प्यूट हो जाता है, हिंदू मैरिज एक्ट, तो आपने देखा होगा हम वीडियो बनाते हैं section 9 और हिंदू मैरिज एक्ट की, ये डाइवोर्स वाइवर्स, तो ये वहीं से आते हैं। फिर चाइल्ड कस्टडी, फिर जुवेनाइल जस्टिस, अगर किसी बच्चे ने क्राइम कर दिया तो उस पर कौन सी धारा लगेगी, ठीक है। और फिर POCSO act, protection of child from sexual offence, यानी कि अगर छोटा बच्चे के साथ किसी ने रेप वगैरह कर दिया या फिर कोई गल, गलत हरकत कर दिया, उसके लिए क्या कानून है, पोक्सो एक्ट है। डोमेस्टिक वायलेंस है, ठीक है। तो बहुत सारे एक्ट है, बहुत सारे। advocate एक्ट भी है, यानी कि अगर कोई वकील ऐसे कुछ करता है तो उसके लिए भी एक्ट है। Police act, okay, police act हो गया, और एनवायरनमेंट के लिए होगा, हो गया, ठीक है। और हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, वो तो देखो बाप है सबका, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, उसी से आए हैं सारे लोग। और मतलब हर जगह कवर करता है, हर जगह, ठीक है, हर जगह, कोई जगह नहीं छोड़ी जो लॉ कवर ना करता हो, हर चीज़, एवरीथिंग। करप्शन हो गया, हम्म, और और क्या हो गया, फॉर्जरी हो गया, अगर मान लो किसी फॉर्जरी, मोटर व्हीकल एक्ट हो गया, व्हीकल से रिलेटेड हो गया। और इतने लोग हैं कि यानी बहुत लोग हैं, बहुत 360 डिग्री कवर हो जाओगे अगर आप इंजीनियरिंग पढ़ोगे या फिर कोई और सब्जेक्ट पढ़ोगे। अब यहाँ पे मैं बुराई नहीं कर रहा किसी सब्जेक्ट की, बस मैं आपको बता रहा हूँ कंपैरिजन करके, ठीक है। अब जिसको इंटरेस्ट है वो तो करेगा ही ना। तो 360 डिग्री कवर हो जाएगा, यानी कि आप पहले ही प्रिपेयर हो जाओगे हर चीज़ के लिए कि भाई इसमें ऐसा है, इसमें ऐसा है। लेकिन अगर आप इंजीनियरिंग करते हो या फिर बीए करते हो, उसमें आपको इतना awareness नहीं होगा, ठीक है। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि अगर आपके घर कोई नोटिस आता है, कुछ भी आता है, आप उसको ईजिली पढ़ सकते हो, ठीक है। जैसे कि अब कोई नोटिस आता है ना, उसमें थोड़ी लीगल टर्म होती है, तो उसको आप ईजिली से पढ़ सकते हो। अगर सोसाइटी में कोऑपरेट भी कर सकते हो, जैसे मैं जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, और लोगों को अवेयर कर सकते हो, एक चैनल भी बना सकते हो और अवेयर कर सकते हो लोगों को, ताकि उनको भी लगे, आपका भी कॉन्फिडेंस बिल्ड हो, ठीक है। और लाइव वो भी कर सकते हो, आप किसी कॉलेज में जाके परफॉर्मेंस दे सकते हो कि हाँ awareness के लिए कैंप लगा सकते हो। हम्म। अब कुछ लोग सोचते हैं कि यार अब मतलब ये करके फ़ायदा नहीं है, केस नहीं आते वगैरह वगैरह, तो यार देखो वो तो अपनी स्किल है ना, वो तो अब जितना आप अवेयर रहोगे उतना कमाओगे, ठीक है। और कमाई तो आपको भी पता है, अगर एक कोई केस फंस जाए तो कितनी कमाई है, कमाई की बात करें तो कमाई तो देखो बहुत है, ठीक है। बस ये गुड फेथ में कमाना चाहिए हमें, अब ये नहीं इलीगल तरीके आप अपनाओ शुरू से ही, ठीक है। तो भलाई भी होनी चाहिए ना लोगों की। और नेक्स्ट आ गया एग्ज़ाम्स के बारे में। तो देखो एग्ज़ाम्स तो इतने प्यारे होते हैं यार, मतलब पूछो ना। हम्म, सपोज़ किसी कोई भी एग्ज़ाम ले लो, मैं बता रहा हूँ आपको अपना एग्ज अगर आप रीड रीड करते हो ना न्यूज़पेपर डेली बेसिस पे, तो आप उसी से पढ़ के आप अपने एग्ज़ाम क्रैक कर लोगे। जो लॉ करोगे ना आप, llb या बी llb जो भी है, तो उसी से आप अपने एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हो। यस, कर सकते हो बिल्कुल। बस थोड़ी सी आपको इंग्लिश आनी चाहिए, हम्म, इंग्लिश आनी चाहिए और लॉ तो है ही है, लॉ इंग्लिश करके थोड़ी सी लिखना आना चाहिए, बस अपने आप सब कवर हो जाएगा। बिल्कुल प्रैक्टिकल चीज़ें हैं। जो पहले होता था ना, हम बचपन में स्टार्ट करते थे मैथ्स में, एक्स ने ये कर दिया, एक्स मतलब एक्स मान लो, उसकी कॉस्ट निकालो, तो उस मानने से अच्छा है जो है वो मान लो ना, ठीक है। अब लॉ पढ़ के यही होता है, ए ने बी को मारा तो बी ने कौन सा वो करा, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया 360 डिग्री कवर करता है और बहुत मतलब मज़ा आता है पढ़ने में और ईजी भी है पढ़ने में। जैसे अगर आप इंजीनियरिंग करोगे या फिर कोई और सब्जेक्ट करोगे उतना वो नहीं है। और एक आइडेंटिटी मिलती है एडवोकेट नाम की, आप अपने एडवोकेट लगा सकते हो नाम के आगे, ठीक है। तो लॉ करने के बाद आपको क्या क्या मिलता है, देखो एक तो डिग्री मिलती है आपको, ठीक है। फिर आपको ना एनरोलमेंट कराना पड़ता है अपने स्टेट में, तो मैं आपको दिखाऊंगा एक लाइसेंस भी मिलता है जिससे आपकी आइडेंटिटी होती है, जो आप कहीं भी लेके जा सकते हो कि हाँ यार मैं एक एडवोकेट हूँ और ये मेरी पहचान है। जैसे मिलता है ना पुलिस वालों को मिलता है। तो अब जैसे ये है एनरोलमेंट, ये मेरा ताम्रपत्र है <laughs> ताम्रपत्र है, तो ये मिलता है, तो ये बार काउंसिल ऑफ हरियाणा का है। तो जैसे कि मैंने अपना जो ग्रेजुएशन है वो हरियाणा से किया है, क्योंकि मैं हरियाणा से बिलोंग करता हूँ, तो मैंने एनरोलमेंट भी हरियाणा से कराया है। तो आपको ऐसे मिलेगा कुछ करके, ठीक है, कि इससे पता चलता है कि आप एक एडवोकेट बन गए हो। और एक मिलता है लाइसेंस, ठीक है, उससे आपकी आइडेंटिटी होती है, कहीं भी आप जाओगे तो उसको दिखाओगे। ओके, नेक्स्ट थिंग आती है स्कोप क्या है। देखो बहुत स्कोप है यार, बहुत स्कोप है। अब हमें ना हज़ार लॉ पढ़ाए जाते हैं। अब आप आपके मन में होता है कि कौन सा लॉयर बने, सिविल, क्रिमिनल, फैमिली, कुछ भी। तो देखो आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे पाँच साल में या तीन साल में, जो भी आप लॉ करोगे जिस हिसाब से। फिर आपका इंटरेस्ट देखा जाता है कि आपको कौन सा लॉ अच्छा लगता है, ठीक है। फिर आप उसमें मास्टर करो और अपना उस प्रोफेशन को फॉलो करो, ठीक है। लॉ आपको सारे पढ़ाए जाएंगे, ऐसा नहीं है कि आप क्रिमिनल लॉयर बनना तो आपको क्रिमिनल ही पढ़ाया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, सब कुछ पढ़ाया जाएगा, ठीक है, ए टू जेड। और कुछ लोग सोचते हैं कि अभी जैसे कि किसी ने बारहवीं की होगी यानी होने वाली है, तो अगर वो कंफ्यूज हैं तो वो भी लॉ कर सकते हैं, बहुत फ़ायदा होता है, बहुत फ़ायदा, ठीक है, awareness रहते हो। और हमारी बहन बेटियां जो ससुराल के बाद यानी जिनकी शादी होगी और वो बारहवीं के बाद अपनी फर्दर पढ़ाई नहीं कर पाई हैं, तो उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है आप लॉ करो, ठीक है। अब गर्ल्स के लिए तो बहुत फ़ायदा होता है। देखो कोई भी गर्ल्स है अगर वो लॉ करती है ना उसको बहुत फ़ायदा होता है, उसको ससुराल में भी फ़ायदा होता है, ठीक है। अब लॉ पढ़ा हुआ है ना तो यार उससे ना कोई ईजीली इतना वो नहीं करेगा, ठीक है, बहस नहीं करेगा, उनको पता है यार लॉ पढ़ रहा है, पढ़ रखा है, लॉयर है और कुछ केस वेस ठोक देगी, इससे अच्छा दूर रहो भैया, ठीक है। तो बहुत फ़ायदा होता है। और मैं आपको कुछ एग्जांपल देता हूँ अपने कि भाई मैं लॉ करने से पहले क्या था और अब क्या हूँ। तो देखो यार पहले तो awareness रहती नहीं थी, ठीक है, तो पहले तो हम ऐसे रहते थे भाई हमें पता नहीं है भाई, ठीक है, एक्सप्लोइटेशन होता था। तो एक दिन क्या हुआ, मतलब हाँ एक दिन मतलब बहुत इवेंट शेयर करता हूँ। तो अभी ना कुछ टाइम पहले मैंने एक कॉल किया था, मैं ना कहीं से सर्विसेज ले रहा था कुछ, तो मैंने एक कॉल किया, तो मैंने कुछ सर्विसेज के बारे में पूछा कि भाई ऐसे मुझे ना वो डिफेक्ट मिल रहा है, तो आप, तो एक मैडम थी, तो उसने कहा कि भाई आप ना गलत टोन में बात कर रहे हो। मैंने कहा टोन, फिर मैंने उसको बोला कि मतलब क्या मैम टोन क्या, फिर बोलती नहीं आपकी ना टोन अच्छी नहीं है।
फिर ना मेरे अंदर का advocate जग गया। फिर मैंने उसको कहा अच्छा क्या टोन बताओ बताओ मैम आप क्या टोन। तो मैंने उसको बोला कि मैंने ना ये आईपीसी पढ़ी हुई है और मैं लॉयर हूँ, ठीक है, मैं advocate हूँ, तो आप ये ना सोचो कि भाई आप कुछ भी बोलोगे तो मैं मान लूँगा, ठीक है। छेड़छाड़ की डेफिनेशन मेरे को अच्छे से पता है, ठीक है, और ये तीन सौ चौवन सारा कुछ पढ़ रखा है, तो मेरे को ना टोन तो सिखाओ मत आप। कहीं और सोच रहे हो कि लड़की हो तो कुछ भी बोल दूंगी तो फ़ायदा आप सोचोगे कि बेनिफिट ले जाऊंगी, भाई इसने ऐसे मेरे से बदतमीजी की, ठीक है, तो मेरे को भी पता है। फिर उसका रिप्लाई आया मतलब फ़ोन पे ही, सॉरी सर आप तो बुरा मान गए। अच्छा अब हम बुरा मान गए, उस टाइम क्यों नहीं सोचा फिर, ठीक है। तो यार फ़र्क पड़ता है सोसाइटी में, बहुत फ़र्क पड़ता है। दूसरा बताता हूँ मैं आपको, एक दिन क्या हुआ, मैं ना फ़ोन पे गार्ड चढ़वाने गया, ठीक है, तो मेरा नोट नाइन फ़ोन है, तो इसका ना जो गार्ड होता है ना वो थोड़ा ऐसे करके चढ़ता है, यानी कर्व में होता है, कर्व में, तो ये मिलता नहीं है इजीली से। तो एक शॉप थी उस पर चढ़वाया, तो उसने चढ़ाया, तो क्या हुआ थोड़ा सा ना उसमें बबल आ गया, मतलब थोड़ा सा नहीं अलग ही बबल सा आ रखा था उसमें बहुत सारे। तो वो बोलता कि यार थोड़ा तो एक दो तो आ ही जाता है। मैंने कहा तूने क्या कहा था? उसने मेरे को कहा था कि एक दो दिन आप यूज़ करो, चार्जिंग वार्जिंग लगाओ, ये अपने आप ठीक हो जाएगा। मैंने कहा ठीक है। फिर दो दिन बाद गया, वो बबल वबल ठीक नहीं हुआ, ठीक है। तो मैंने उस उसको बोला कि हाँ भैया ये ठीक नहीं हुआ। तो कह रहा यार अब ऐसा ही हो रहेगा भैया ये। फिर मैंने कहा अपना ऑनर बता, अपना एड्रेस वेड्रेस बता, तेरे को लीगल नोटिस पहुंचाता हूँ, अभी तूने मेरे को सर्विस में डिफेक्ट दिया ना। फिर मैंने उसको बताया मैं advocate हूँ। फिर उसका ऑनर बोलता कि कर दो भाई दूसरा चढ़ा दो सर के लिए और देखो फ़ायदा होगा ना। तो उसने दोबारा चढ़ाया, मेरा गार्ड चढ़ाया, उसको ना एट हंड्रेड रुपीज़ का नुकसान हो गया इस चक्कर में। अब देखो यार हमें भी तो नुकसान हो रहा था ना, जो चीज़ मैंने कही थी उसको उसने वो भी तो नहीं दी ना। तो अब advocate का हो गया ना फ़ायदा। मैंने उसको ये बोला कि मैं अभी लीगल नोटिस पहुंचवाता हूँ, बस इतनी सी बात कही और उसको पता चला कि एक advocate है, यार बहस ना करो बस। तो फ़ायदा होता है। अगर कोई नॉर्मल आदमी होता उससे बहस करते कि भैया तूने ऐसे कर दिया, ये कर दिया, गाली गलौच होती, फिर उस मुद्दे से तो भटक जाते वो, फिर वो इस बात को लेके बैठ जाते भाई तूने गाली क्यों दी, वो गार्ड वार्ड तो छोड़ देते, फिर वो लड़ती कि भाई तूने गाली क्यों दी, ठीक है। तो ऐसे बहुत फ़ायदे होते हैं, बहुत ज़्यादा। आप सोसाइटी में जाते हो, कहीं भी जाते हो, तो आपको ना कोई एक्सप्लॉइट ही नहीं कर सकता। एक दिन की बात और बताता हूँ मैं। एक दिन क्या हुआ, मैं और मेरी फैमिली ना हम आगरा जा रहे थे, ठीक है। तो वहाँ ना टोल टैक्स था, तो टोल टैक्स पे क्या था, एक बार रूल आया था, आपको याद होगा कि भाई तीन मिनट से ज़्यादा अगर रुकते हैं तो आप पे करोगे नहीं टोल टैक्स। तो वहाँ ना एक लेडीज़ थी, ठीक है, ऐसी थी मतलब लेडीज़। तो मैं ना फ़ोन में वीडियो बना रहा था, तो ड्राइवर साहब यहाँ बैठे थे, तो मैंने कुर्ता वुर्ता पहना हुआ था, तो मैं वीडियो बना रहा था। तो उस तो उसको मैंने बोला कि भाई तीन मिनट हो गए ऐसे ऐसे, और वो बोलती भाई यहाँ नहीं माना जाएगा वगैरह वगैरह। फिर वो तो उसको वीडियो को देख के बोलती कि भाई अब तेरे घर में माँ बहन नहीं है वगैरह वगैरह। तो पीछे मेरी मॉम बैठी थी, तो मैंने उनको कहा कि देख ये रही मेरी माँ, अब बता। तो वो सोचती है कि मतलब दब जाएगा। हम्म। फिर मैंने उसको बताया कि हमने भी लॉ पढ़ा हुआ है, तो अपनी उसमें रह, लिमिट में रह। फिर उसका एक स्टाफ था, उसने सॉरी मांगी कि भाई सॉरी, इसको पता नहीं था। तो यार देखो एक एक्सप्लोइटेशन बच गया ना। अगर मैं उसको ये ना बोलता, वो तो आरोप लगा देती कि भी तूने मेरे को छेड़ा है। अरे तेरे में है क्या, तेरे को छेड़ेंगे हम, हद हो गई।
मतलब इतना वो बना रखा है। तो इस इससे अच्छा कि आप ना एक AWARENESS रहो, AWARENESS रहते ना तो आपको कोई एक्सप्लॉइट नहीं कर पाता, ठीक है। और बातें बताता हूँ मैं आपको, तो आपसे ना लोग झूठ भी नहीं बोल पाएंगे। सपोज एक बार की बात आता हूँ मैं आपको, एक पर्सन बोलता है कि ये गाड़ी ना मैंने खरीद लिया है, एक पर्सन था तो वो बोलता है कि ये गाड़ी मैंने खरीद लिया, रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन करा लिया है, सब कुछ करा लिया भाई, मेरी हो गई है, अभी पेमेंट कर दिया। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, ला भाई गाड़ी का नंबर दे। तो मैंने उसको मारा नेट पे सर्च, एक ना पोर्टल होता है उस पर पता चल जाता है कि फर्स्ट ओनर कौन है, सेकंड ओनर कौन है। तो उसमें गाड़ी थी, मतलब उसके नाम थी नहीं रजिस्टर्ड। फिर मैंने उसको दिखाया, फिर उसका झूठ पकड़ा गया, ठीक है। तो झूठ नहीं बोल सकता। फिर उसने बोला कि यार मैं तो ऐसे ही बोल रहा था। तो advocate के आगे यार इतना वो ना मतलब अपने आप को दिखाओ, ठीक है। हम भी advocate हैं तो हम AWARENESS रहते हैं, तो हमें आप पागल ना बनाओ। तो कहने का मतलब ये है कि आप एक्सप्लॉइट नहीं हो पाओगे, ठीक है। फिर बेशक आप मेडिकल स्टोर पे जा रहे हो या किसी महंगी सी दुकान में जा रहे हो, कहीं भी जा रहे हो, आपको कोई एक्सप्लॉइट नहीं कर पाएगा अगर आपने लॉ पढ़ा हुआ है तो, ठीक है। और AWARENESS भी रह, रहता है, थोड़ा वो दिखाना पड़ता है। और नेक्स्ट थिंग आती है, हम्म, हाँ, पेपर अच्छे से होते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है, 360 डिग्री कवर करता है, ये मैंने आपको बता ही दिया। और देखो यार पैसे तो बहुत है, अगर आप कमाना चाहो ना अच्छे से, अगर आप लगो इसमें 3-4 साल अच्छे से कमाई मतलब प्रैक्टिस करो तो बहुत पैसे हैं, ठीक है। आपको पता है हर दिन पता नहीं कितने केस रजिस्टर्ड होते हैं, बहुत पैसा है देखा जाए तो। अगर आपको पैसा ही कमाना है वो अलग बात है, मैं वैसे बता रहा हूँ आपको पैसा बहुत है। और नेक्स्ट थिंग ये आती है, अब ये नहीं है कि यार लॉ करके अब हम चिल हो गए बैठ गए, तो यार देखो AWARENESS होना पड़ता है, ठीक है। AWARENESS भी रहना पड़ता है हमें, अप अप टू डेट रहना पड़ता है। जैसे कि अमेंडमेंट एक्ट्स होते रहते हैं, हर हर दिन कोई ना कोई अमेंडमेंट होता रहता है, तो वो पढ़ना पड़ता है और अवेयर रखना पड़ता है अपने आप को, ठीक है। और ये होगा आप एक न्यूज़पेपर से, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो और आपने लॉ में एडमिशन ले रखा है तो आपका काम हो गया, बस आप न्यूज़पेपर पढ़ो रेगुलर बेसिस पे, बस ज़्यादा लॉ लॉ की बुक भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यही थे कुछ। और अगर फिर भी अगर कोई आप में से इंटरेस्टेड है लॉ करने के लिए तो करो यार, अच्छी बात है। और हमारी जो बहू बेटियाँ हैं उनको भी करना चाहिए लॉ, बहुत फ़ायदा होता है, ससुराल में भी बहुत फ़ायदा होता है और हर जगह फ़ायदा होता है, ठीक है। तो यही थी कुछ बातें। अगर फिर भी कोई आपको डाउट है, और नेक्स्ट थिंग है, हाँ आप जज भी बन सकते हो लॉ करके, आप जज भी बन सकते हो, यानी कि अगर आपने लॉ किया तो आप किसी भी स्टेट में जो भी एग्ज़ाम निकालते हो तो वहाँ आप जुडिशरी में भी जा सकते हो। नेक्स्ट थिंग आती है कि आप पब्लिक प्रोसिक्यूटर भी बन सकते हो, यानी कि सरकारी वकील, हम्म, और प्राइवेट वकील तो है ही है, ठीक है, वो तो है ही है। और नेक्स्ट थिंग एक चीज़ और बता दूँ आपको, जैसे प्राइवेट वकील होता है ना, ठीक है, इसको ये फ़ायदा होता है, इस पर ना कभी ना यार उसका चार्ज नहीं लग सकता, किसका, करप्शन का होता है ना, जैसे कि सरकार वकील, सरकारी वकील है, उस पर जैसे करप्शन का चार्ज लग जाएगा क्यों वो सरकारी है, लेकिन पब्लिक प्रो उस पर जो प्राइवेट होता है उस पर कभी उसका चार्ज नहीं लगेगा कि भाई आपने रिश्वत लिया वगैरह वगैरह, क्यों वो प्राइवेट है, ठीक है। वो अपनी फ़ीस के नाम पे कुछ भी कर सकते हैं, आप समझ रहे हो। तो इससे साफ साबित होता है बहुत कमाई है, तो चिल करो, ठीक है। अगर कोई भी फिर भी फर्दर डाउट है लॉ के रिगार्डिंग, और हाँ मैं आपको अब बता देता हूँ एकेडमिक डाउट्स। तो देखो, देखो यार तीन तरह की लॉ होती हैं। एक होती है llb, वो होती है ग्रेजुएशन के बाद, एक होती है ट्वेल्थ के बाद बी ए llb, और, और भी होती है बी बी ए करके कुछ। बेहतर रहेगा बी ए llb करो, क्योंकि ना उसमें ह्यूमैनिटीज़ होती है, ठीक है, ह्यूमैनिटीज़ वाले कोर्स होते हैं ना, तो बी ए llb। एक और होती है B A L L B honours. Honours में ये होता है और बी llb में एक फ़र्क होता है। जो ऑनर्स होती है ना उसमें आपको फर्स्ट सेम से ही लॉ के सब्जेक्ट पढ़ाए पढ़ाए जाएंगे। अब जो बी ए llb होती है ना नॉर्मल वाली, उसमें क्या होता है आपको पहले तीन दो साल तो बी ए के सब्जेक्ट आते हैं, फिर जब दो साल निकल जाते हैं फिर आपके लॉ के सब्जेक्ट आते हैं। तो आप क्या करो, B A L L B honours वाली करो। उसमें ये फ़ायदा है कि जैसे ही आप फर्स्ट सेम में हो गए, यानी कि जो फर्स्ट एंट्री होगी आपकी, जो एग्ज़ाम्स होंगे पहले वाले, उसमें ही आपको लॉ के सब्जेक्ट पढ़ा दिए जाएंगे। यानी कि दो सब्जेक्ट बी ए के होंगे तो तीन लॉ के होंगे, उसका फ़ायदा ये है। ओके, तो अब कुछ लोग पूछेंगे कि हमने कहाँ से किया, तो देखो यार हमने किया है हरियाणा से, कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी से हमने लॉ किया है, ठीक है। अब किस ईयर में किया ये ब्ला ब्ला ब्ला, किस में रजिस्ट्रेशन है, ये हमारी प्राइवेसी है, ठीक है। तो I hope it is clear. अगर फिर भी कोई आपको फर्दर डाउट है लॉ के रिगार्डिंग तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, अदरवाइज़ इंस्टाग्राम है ही हमारा, ठीक है, तो वहाँ आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। अब कुछ लोग लोग पूछते हैं कि यार आपको ना स्पॉन्सर कौन करता है, तो यार देखो मेरे को स्पॉन्सर करता है एक, एक ना कंपनी है एमडी नाम की, ठीक है, एमडी यानी कि मेरे मॉम डैड, तो वही हमें स्पॉन्सर करते हैं, ठीक है। अब कुछ लोग कहते हैं ना कि यार भाई चैनल इतना ग्रो तो हो नहीं रहा और फिर पैसे कैसे आते हैं वगैरह वगैरह, तो यार देखो हमें एक कंपनी स्पॉन्सर करती है एमडी, यानी कि मेरे मॉम डैड, वही करते हैं और उनकी मेहरबानी है तो हम वीडियो अपनी बना पाते हैं, ठीक है। So I hope it is clear. Chill man, chill.